Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या दुबई का विजिट वीज़ा एक्सटेंशन बंद हो गया है फिर से? तो इसी चीज़ पे क्लियरिटी आज मैं दूंगी और विजिट वीज़ा का अभी यहाँ पे क्या सीन चल रहा है, कैसे एक्सटेंशन हो रहे हैं, क्या प्रॉब्लम आ रहा है, क्या इजीली हो रहा है, सारी चीज़ें बताऊंगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आपको पता चल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं, विजिट वीज़ा जो एक्सटेंशन हो रहा है उसके लिए आपको कोई भी ग्रेस पीरियड नहीं मिल रहा है। अगर आप 30 दिन के वीज़ा में हैं तो 30 दिन के अंदर अंदर आपको विजिट वीज़ा एक्सटेंशन करवाना है। अगर आप 60 दिन के वीज़ा में हैं तो 60 दिन के अंदर अंदर आपको विजिट वीज़ा एक्सटेंशन करवाना है या कंट्री से एग्जिट होना है। तो ऐसे में क्यों बोल रहे हैं कि बंद हो गया है विजिट वीज़ा? बहुत लोग बोल रहे हैं बंद हो गया है, आपको बहुत एजेंसीज बोल रही हैं अभी अवेलेबल नहीं है। तो इसका मतलब आपको समझना होगा अवेलेबल नहीं है। देखिए, बस सर्विस बंद है, मैंने पहले ही बता दिया था कि अभी बस सर्विस फिर से चालू नहीं हुई है, चालू होगी तो मैं आपको ज़रूर अपडेट दूंगी। अभी जो विजिट वीज़ा एक्सटेंशन हो रहा है वो एयरपोर्ट टू एयरपोर्ट हो रहा है, ठीक है, बहुत लोग सर्विस ले रहे हैं। इसके लिए क्या होता है, प्रॉपर एक सीट होती है। हर एजेंसी ऐसा नहीं है कि आप आज गए और कल की अवेलेबिलिटी पूछ रहे हैं, उनके पास अवेलेबल नहीं भी हो सकता है। तो वो लोग बोलते हैं कि नहीं होगा, आपको छः दिन बाद आना है। तो छः दिन के अंदर अंदर ही आपका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है। तो ऐसे में आपके ऊपर बैठता है ओवर स्टे फाइन। तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। ट्रैवल एजेंट्स आपको इसीलिए बोल रहे हैं कि अभी विजिट वीज़ा अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल का मतलब है सीट अवेलेबल नहीं है। तो इसलिए टाइम रहते रहते एक हफ्ता आगे ही, यानी कि जैसे ही आपका डेट आ रहा है एक्सपायरी का, लास्ट डेट जो भी है आपके वीज़ा का, उससे एक हफ्ते पहले आप लोग किसी एजेंट के पास जाइए। एयरपोर्ट टू एयरपोर्ट एक्सटेंशन अगर आपको करवाना है तो आप उनसे सीट बुकिंग कीजिए। वो लोग दो दिन या तीन दिन के बाद आपको एक दिन देंगे कि इस दिन आपको एग्जिट करना होगा, क्योंकि उनको अदर कंट्री का वीज़ा भी लेना है, आपका अप्रूवल भी लेना है और पर्टिकुलर एक नंबर पे आपको वो लोग भेज रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए लोग बोल रहे हैं बंद है, बंद है, नहीं मिल रहा है विजिट वीज़ा। ऐसा नहीं है कि विजिट वीज़ा एक्सटेंशन बंद हो गया है, विजिट वीज़ा एक्सटेंशन नहीं हो रहा है, बहुत लोगों का हो रहा है, लेकिन आपको सिस्टमेटिकली करना है। टाइम रहते रहते अप्लाई कीजिए, अपनी सीट बुकिंग करवाइए, आप अपनी डेट देख लीजिए ताकि उस कंट्री का वीज़ा है, आपका अप्रूवल ये लोग लेके रखे। तो गाइज यही प्रॉब्लम है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वरना स्मूथली हो रहा है, वीज़ा आ भी जा रहा है। किसी किसी नेशनलिटी में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम चल रही है, वो आपको पता है।
अब जिस भी नेशनलिटी के आपको पता है कि आपके आप जिस भी कंट्री के हैं उस कंट्री का वीज़ा आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इजीली। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, मैं बता दूं, वो भी पाकिस्तान नेशनलिटी में थोड़ी प्रॉब्लम है और बांग्लादेश में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है वीज़ा को लेके। बाकी इंडिया हो गया, नेपाल हो गया, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग एग्जिट कर रहे हैं तो आपका पाँच छः घंटे में आपका वीज़ा आ रहा है और आप लोग वापस आ सकते हैं, आपका एक्सटेंशन भी हो जा रहा है। तो गाइज आई होप इस वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.